Everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, Delhi University SOL regular और Ncweb के जो सेमेस्टर मोड एग्ज़ाम होने वाले हैं ब्लेंडेड मोड में, यानी कि ओबीई और फिजिकल मोड में, उसकी जो Final datesheet है वो डिक्लेयर कर दी गई है डीयू की ऑफिशियल वेबसाइट पर। datesheet चेक करने के लिए आपको D U dot A C dot in official website पर जाना है। यहाँ से आपको एग्जामिनेशन 2020 वाले लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको Final datesheet का लिंक मिल जाएगा। ऊपर पीजी का है और नीचे यूजी का है। तो यहाँ पर आप यूजी वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे ऊपर जो datesheet आपको मिलेगी वो उन बच्चों के लिए है जिन्होंने 2019 में न्यू एडमिशन लिया था फर्स्ट ईयर में, चाहे वो रेगुलर में लिया हो, Ncweb में लिया हो या फिर एसओएल में लिया हो। और नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये उन बच्चों की datesheet है जिन्होंने 2015 से लेके 2018 तक न्यू एडमिशन लिया हो किसी भी कोर्स में। बट ये जो datesheet है ये सिर्फ रेगुलर वालों की है। एसओएल और Ncweb के जो सेमेस्टर मोड के बच्चे हैं वो ऊपर वाली datesheet ही देखें। अब दोस्तों datesheet में पंगा है बिल्कुल, वो पंगा आपको पता ही है क्या कहने वाला हूँ मैं। बीकॉम प्रोग्राम की जो datesheet है उसमें कंप्यूटर एप्लीकेशन की डेट मेंशन नहीं है। मैंने सोचा था कि Final datesheet आएगी तो उसमें डेट मेंशन होगी, may be tentative datesheet में कोई टेक्निकल ग्लिचेस हो, but still Final datesheet में भी ये डेट मेंशन नहीं है और मुझे नहीं पता ये डेट क्यों नहीं मेंशन है। अच्छा, यहाँ पे खैर यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि 13 December को आपका साइबर क्राइम का एग्ज़ाम होगा अगर आप बीकॉम के हो। ऊपर टाइमिंग मेंशन है, टाइमिंग देख लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर के जो ई आर लगा हुआ है उसका पेपर भी मेंशन है। अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर का कोई बैक पेपर है या फिर इम्प्रूवमेंट पेपर है उसकी भी डेट आप यहाँ से देख सकते हो। कंपनी लॉ का पेपर 17 December को है, इनकम टैक्स का पेपर 20 December को है और 22 December को आपका जो M I L English literature है उसका पेपर है, ठीक है। इस तरीके से आप ये बीकॉम प्रोग्राम की datesheet देख सकते हो। यहाँ पे बीए प्रोग्राम की मैं बात करूँ, बीए प्रोग्राम की datesheet में दोस्तों हमेशा आपको कन्फ्यूज़न रहती है, फिर चाहे कितनी बार भी आपको बता दिया जाए। कन्फ्यूज़न ये रहती है कि सर हमारे हिस्ट्री का पेपर दो अलग-अलग दिन हैं तो हम कैसे देंगे पेपर। तो वो चीज़ आपको मैं बता दूँ कि अगर दो डिसिप्लिन को डिसिप्लिन पेपर अलग-अलग दिन रखे जाते हैं तो यहाँ पर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर फॉलो होता है। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग जो नाम पहले आता है वही पेपर आप दोगे। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि सपोज़ इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री आपके पास है तो सबसे पहले आप ई से इकोनॉमिक्स आता है तो इकोनॉमिक्स पेपर में ही अपेयर हो गए, उसके बाद हिस्ट्री में अपेयर हो गए, ठीक है। तो ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर आपको फॉलो करना होगा। और बाकी नीचे datesheet आपको मिल जाएगी। 12 December को स्किल इन्हांसमेंट का आपका पेपर है, जो भी पेपर आपने चूज़ किया हुआ है स्किल इन्हांसमेंट में वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
तो इस तरीके से आप datesheet देख लीजिएगा और डिसिप्लिन कोर्स की भी। datesheet अगर आपको ये समझ में नहीं आती है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एडमिट कार्ड आएगा आपको एग्ज़ाम से दस दिन पहले, उस एडमिट कार्ड पर आपके डेट्स, सब्जेक्ट, टाइम सब कुछ मेंशन हुआ हुआ आपको मिल जाएगा। तो datesheet में थोड़ा भी आपको लगता है कि कन्फ्यूज़न है, क्या है क्या नहीं है, तो आप प्लीज़ वेट करिए आपके एडमिट कार्ड का। और बीकॉम प्रोग्राम वाले बच्चों, मैं कंफर्म करूंगा कि यार ये जो कंप्यूटर एप्लीकेशन कोर्स है ये एक्चुअल में देंगे भी या नहीं देंगे, because datesheet में तो ये लोग दे ही नहीं रहे। इसका रीज़न सिंपल सा है दोस्तों, कंप्यूटर एप्लीकेशन जो सब्जेक्ट है उसका जो इवेल्यूशन होता है वो कंप्लीट इंटरनल बेस पर होता है, मतलब उसका थ्योरी एग्ज़ाम नहीं होता, उसका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के बेस पर पूरा जो इवेल्यूशन है वो होता है। Because मैंने खुद ये सब्जेक्ट स्टडी करा है, इस वजह से आपको बता रहा हूँ। तो अब पता नहीं है एस ओ एल क्या आगे डिसीजन लेगा, हो सकता है एस ओ एल करवा ले थ्योरी एग्जाम कंडक्ट। ज़रूरी नहीं है कि रेगुलर की datesheet और एस ओ एल की datesheet जो आई है इसमें पेपर नहीं है तो शायद आपका पेपर ना हो। मे भी ऐसा भी हो सकता है कि एस ओ एल कुछ अलग से प्रोसीजर निकाले। तो स्टिल मैं वेट कर रहा हूँ फर्दर अपडेट्स का, अगर कुछ अपडेट मुझे मिलती है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। Because दोस्तों एक चीज़ और है ना कि कंप्यूटर एप्लीकेशन की क्लास चल भी रही है इस वजह से, यानी कि जो ऑनलाइन क्लासेस हैं उसमें कंप्यूटर एप्लीकेशन की क्लास हो रही है इस वजह से। अच्छा, क्या ये जेनरिक इलेक्टिव की datesheet है। अब बी ए ऑनर्स में या बी कॉम ऑनर्स में जेनरिक इलेक्टिव सब्जेक्ट आपका होगा, तो उसकी datesheet यहाँ पर है, ठीक है। इसको भी आप यहाँ पर देख सकते हो। लाइक जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, चौदह December को आपको मैं कोई एस ओ एल का पेपर दिखाता हूँ जो एस ओ एल में है जेनरिक इलेक्टिव में। थोड़ा और नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं हम, पंद्रह December में पहुँच गए, इंग्लिश का देखते हैं। पंद्रह December को देखिए इंग्लिश का पेपर होगा आपका अकेडमिक राइटिंग का, मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्किल्स का, ये दोनों हैं एस ओ एल में, है ना, तो ये आप देख लीजिएगा। फिर और नीचे आएंगे हम, पंद्रह December को हिंदी में देखिए भाषा एंड समाज आपका पेपर है जेनरिक में, पोल साइंस में है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चेक करना है। हिस्ट्री का भी पेपर है आपका, making of post colonial India, ठीक है। तो ये सब था दोस्तों। पॉलिटिकल साइंस का भी आप देख सकते हो, नेशनलिज्म इन इंडिया है। तो ये जेनरिक इलेक्टिव की datesheet है। जेनरिक इलेक्टिव का जो पेपर है उसका टाइमिंग अलग है थोड़ा, टाइमिंग उसका है ढाई बजे का, ठीक है। तो इस तरीके से आपको datesheet देखनी है। बाकी बी कॉम ऑनर्स की भी यहाँ पर अवेलेबल है, ये बी कॉम ऑनर्स की है और ऊपर B A honours pol science और इंग्लिश ऑनर्स की है, ठीक है। तो दोस्तों यही आज की इस video में अपडेट थी। I hope आपको ये video यूज़फुल लगी हो, तो video को शेयर करिएगा। Thank you.